Hello friends, welcome to my channel KL study. Friends, आज हम करने वाले हैं हिन्दी पेडागोजी संविदा शिक्षक भर्ती वर्ग 3 की सेकंड क्लास। ठीक है, पहली क्लास में हमने क्या पढ़ लिया था, भाषा क्या है, भाषा की प्रमुख परिभाषाएं, भाषा की प्रमुख विशेषताएं। ठीक है, प्रथम भाषा मातृभाषा, द्वितीय भाषा क्या होती है। आज हम पढ़ेंगे हमारी राष्ट्रभाषा अर्थात नेशनल लैंग्वेज और राजभाषा ऑफिशियल लैंग्वेज क्या होती है। ठीक है, तो सबसे पहले ये हमने पढ़ा था कि जो मातृभाषा है और पहली भाषा है ये क्या कहलाती है। तो मातृभाषा माता पिता के द्वारा, पहली भाषा परिवेश के द्वारा सीखी गई और द्वितीय भाषा विद्यालय की भाषा। ठीक है, अब किसी भी बालक की मातृभाषा और पहली भाषा एक भी हो सकती है और अलग अलग भी हो सकती है, ये हमने आपको बता रखा है। जिसने भी वो वीडियो ना देखा हो और यदि देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है या फिर आप प्ले लिस्ट से जाकर देख सकते हैं। सबसे पहले आज हम देखते हैं राष्ट्रभाषा। इससे क्वेश्चन हजारों बार पूछे गए हैं कि राष्ट्रभाषा जो है क्या संवैधानिक मान्यता प्राप्त है इसको, या पूछ लेगा कि जो हिंदी है वो हमारे भारत की कौन सी भाषा है, राष्ट्रभाषा है, राजभाषा है या मातृभाषा है। ठीक है, तो राष्ट्रभाषा क्या होती है? जो राष्ट्रभाषा है, राष्ट्रभाषा का शाब्दिक अर्थ होता है समस्त राष्ट्र में प्रयुक्त भाषा, अर्थात आम जन की भाषा। जो भाषा समस्त राष्ट्र में जन जन के विचार विनिमय का माध्यम होती है, मतलब विचारों का आदान प्रदान करने का माध्यम होती है, वो क्या कहलाती है? राष्ट्रभाषा कहलाती है। अब इसकी थोड़ी सी हम विशेषताएं देख लेते हैं कि राष्ट्रभाषा क्या है। तो राष्ट्रभाषा जो शब्द है वो कोई संवैधानिक शब्द नहीं है, अर्थात इसका संविधान में कोई उल्लेख नहीं है। ठीक है, बल्कि जो राष्ट्रभाषा है, जो हमारी नेशनल लैंग्वेज है, यह प्रयोगात्मक, व्यवहारिक और जन मान्यता प्राप्त शब्द है। मतलब इसका मतलब जो राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी का प्रयोग कुछ लोग करते हैं तो प्रयोग के लिए, व्यवहार के लिए और जन मान्यता मतलब मान्यता इसको प्राप्त है, लेकिन संविधान में इसका वर्णन नहीं है कि राष्ट्रभाषा हिंदी होगी। ठीक है, नेक्स्ट दिया है राष्ट्रभाषा का प्रयोग क्षेत्र विस्तृत और देशव्यापी है। राष्ट्रभाषा का प्रयोग क्षेत्र कैसा है? विस्तृत है, मतलब जन जन के विचार विनिमय का माध्यम है, इस कारण से विस्तृत है और पूरे देश में व्याप्त है। ठीक है, यदि पूछ लें कि जो राजभाषा होती है उसका क्षेत्र सीमित होता है। ठीक है, तो आगे हम राजभाषा को भी पढ़ेंगे। अब देखते हैं आगे, जो राष्ट्रभाषा है वो सारे देश की संपर्क भाषा होती है, सारे देश की संपर्क भाषा। ठीक है, और राष्ट्रभाषा हमेशा स्वभाषा ही होती है। कैसी? स्वभाषा। जबकि जो राजभाषा होती है वो स्वभाषा और परभाषा दोनों हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट दिया गया है राष्ट्रभाषा का स्वरूप लचीला होता है। लचीले का मतलब क्या होगा कि हम इसमें बदलाव मतलब अपने अनुसार किसी भी रूप में ढाल सकते हैं, लेकिन जो राजभाषा होती है उसको उसके साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती है, वो एक मानक लैंग्वेज होती है। ठीक है, स्टैंडर्ड लैंग्वेज होती है। अब देखते हैं राजभाषा। ठीक है, तो जो राष्ट्रभाषा है इतना ही काफ़ी है कि ये क्या होती है। ठीक है, अब दिया गया है राजभाषा, तो राजभाषा क्या है, ठीक है, इसके बारे में हम देखते हैं। तो जो हमारी राजभाषा होती है राजभाषा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? राजकाज की भाषा। क्या? राजकाज, जिसमें हमारे मतलब जो सरकारी कार्य होते हैं, कामकाज होते हैं, वो किए जाते हैं, ठीक है। तो राजकाज की भाषा क्या कहलाती है? राजभाषा। जो भाषा देश के राजकीय कार्यों के लिए प्रयुक्त होती है वो क्या है? हमारी राजभाषा, ऑफिशियल लैंग्वेज है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इसकी थोड़ी सी विशेषताएं देख लेते हैं। स्वशासन आने के पश्चात अर्थात स्वतंत्रता मिलने के पश्चात राजभाषा की आवश्यकता हुई। राजभाषा की क्या हुई? आवश्यकता हुई। तो प्रायः जो राष्ट्रभाषा थी पहले से हमारी राष्ट्रभाषा ही स्वशासन आने के पश्चात क्या बन जाती है? राजभाषा। क्या बन जाती है? राजभाषा। तो यदि पूछ लें कि पहले कौन सी भाषा आई, राष्ट्रभाषा, राजभाषा, ठीक है, तो राज पहले राष्ट्रभाषा हुआ करती थी। जब स्वशासन आ गया तो इसके बाद जो राष्ट्रभाषा है वही क्या बन गई? हमारी राजभाषा बन गई। और भारत में भी राष्ट्रभाषा हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान हुआ है। तो पूछ सकते हैं कि निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? राष्ट्रभाषा को राजभाषा का दर्जा प्राप्त हुआ है, राजभाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो राष्ट्रभाषा थी उसको ही राजभाषा का दर्जा प्राप्त हुआ है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, राजभाषा एक संवैधानिक शब्द है, इसका उल्लेख संविधान में किया गया है कि हमारी जो राजभाषा है वो हिंदी होगी, ठीक है। लेकिन राष्ट्रभाषा का जो है संवैधानिक उल्लेख नहीं है। हिंदी को 14 सितंबर सन 1949 को संवैधानिक रूप से राजभाषा घोषित किया गया है, तो इसे याद रखना डेट को, ठीक है। पूछा जा सकता है कि संविधान सभा के द्वारा राष्ट्र सॉरी राजभाषा हिंदी को कब मान्यता दी गई, तो 14 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को दी गई थी, ठीक है। इसी कारण से प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो पूछा जाता है कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो 14 सितंबर को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, राजभाषा का प्रयोग क्षेत्र सीमित होता है। और अभी हमने क्या पढ़ा था, राष्ट्रभाषा, उसका क्षेत्र विश्वव्यापी, ठीक है, और अधिक होता है। राजभाषा स्वभाषा या परभाषा कोई भी हो सकती है, जबकि जो राष्ट्रभाषा होती है वो स्वभाषा ही होती है, ठीक है। तो ये कोई भी हो सकती है। नेक्स्ट देख लेते हैं, राजभाषा का एक निश्चित मानक स्वरूप होता है। क्या होता है? निश्चित मानक स्वरूप होता है, इसके साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। जबकि जो राष्ट्रभाषा है वो कैसी होती है? लचीली होती है, उसे हम किसी भी रूप में ढाल सकते हैं। अब आगे देख लेते हैं जो राजभाषा है, राजभाषा के बारे में यदि पूछ लें कि राजभाषा का वर्णन संविधान के किस भाग में किया गया है, तो भाग हो जाएगा हमारा सत्रह। कौन सा भाग? सत्रह हो जाएगा। अनुसूची पूछ लें तो अनुसूची आठ हो जाएगी, ठीक है। आर्टिकल पूछ लें, अनुच्छेद जिसे कहते हैं, तो वो हो जाएगा हमारा तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक। अब जो आर्टिकल हैं इसमें भी जैसे तीन सौ तैंतालीस है, ये भी तीन भागों में बटा हुआ है। आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस एक, आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस दो, आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस तीन। तो यदि तीन सौ तैंतालीस एक में पूछ लें तो क्या है कि जो संघ की राजभाषा है, राज्य की नहीं बोलना, क्या संघ की राजभाषा क्या है, देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी है, ठीक है। तो तीन सौ तैंतालीस की बात हो गई। तीन सौ तैंतालीस दो में क्या है कि भारतीय संविधान लागू जब हुआ, कब हुआ? 26 जनवरी 1950। तो 343 जो दो है, इसमें कहा गया था कि संविधान लागू होने के पंद्रह वर्षों बाद, पंद्रह वर्षों की अवधि दी गई थी कि इस समय तक क्या होगा, हमारी जो राजभाषा है उसे लागू नहीं किया जाएगा, इसके बाद लागू किया जाएगा, ठीक है। फिर तीन सौ जो तैंतालीस तीन है, इसमें क्या किया गया था कि सरकार ने फिर इतनी शक्ति प्राप्त कर ली थी कि पंद्रह वर्षों के बाद भी इसको लागू नहीं कर सके थे, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं कि जो हिंदी है वो कितने राज्यों की राजभाषा है, हमारी हिंदी कितने राज्यों की राजभाषा है। तो कहीं कहीं नौ राज्य मिलते हैं, कहीं कहीं दस मिलते हैं, ठीक है। तो इसे याद रखना, दो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं और नौ राज्य होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो हिंदी है वो कितने राज्यों की राजभाषा है, तो देख लेते हैं। बिहार नौ राज्य, ठीक है, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली और अंडमान निकोबार, ये दोनों क्या हो जाएंगे हमारे केंद्र शासित प्रदेश, जबकि ये नौ राज्य हो जाएंगे। यहाँ की जो राजभाषा है वो हिंदी है। यहाँ पर जो कामकाज किए जाते हैं वो किस भाषा में किए जाते हैं, हिंदी में किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम राज्य और उनकी राजभाषाएं। अब जो आर्टिकल जो है तीन सौ पैंतालीस और छियालीस, इसमें कहा गया था कि राज्यों को छूट दी गई है कि वो अपनी मतलब जो हिंदी भाषी राज्यों में हिंदी राजभाषा बनी, कहीं कहीं पर अपने मतलब जैसे महाराष्ट्र है तो मराठी है, कर्नाटक की कन्नड़ है, ठीक है, तो अलग अलग, तो महाराष्ट्र की मराठी हो गई, कर्नाटक की कन्नड़, तमिलनाडु की तमिल, गुजरात में गुजराती, ठीक है, पंजाब की पंजाबी हो जाएगी, असम की असमिया, उड़ीसा की उड़िया, पश्चिम बंगाल की बंगाली, ठीक है, पश्चिम बंगाल की बंगाली, तेलुगु, तेलंगाना की क्या है तेलुगु, आंध्र प्रदेश की भी तेलुगु है, मिजोरम मिजो, मणिपुर की मणिपुरी। नेक्स्ट देखते हैं सिक्किम, सिक्किम की क्या है नेपाली, त्रिपुरा की बंगाली, केरल की मलयालम, जम्मू कश्मीर में कश्मीरी, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या दिया है, वे राज्य जिनकी राजभाषा अंग्रेजी है, तो मतलब ऐसे तीन राज्य हैं जिनकी राजभाषा क्या है, इंग्लिश है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और नागालैंड, तो इसे याद रखना। नेक्स्ट दिया है भारत में छह शास्त्रीय भाषाएं हैं, कितनी हैं, छह, कौन कौन सी हैं जिनमें शास्त्रों का वर्णन मिलता है, ठीक है, शास्त्र, तो वो है संस्कृत, उड़िया, कन्नड़, मलयालम, तमिल और तेलुगु। तो ये क्या है हमारी शास्त्रीय भाषाएं हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे भाषा सीखना अर्थात अधिगम और भाषा ग्रहणशीलता अर्जन क्या कहलाता है, जो हमारे पेडागोजी में फर्स्ट ही टॉपिक दिया गया है, ठीक है, तो इसको भी हम पूरा डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक।